अलो दोस्तों यूटूम् आपका स्वागत है माहूं आपका दूस्त राजु कुमार दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे सिक्षक बहाली की जो थर्ड चरन है यह तीसरी चरन की बात करेंगे जिसमें सतर हजार सिक्षक की वैकेंशी की सुक्रिती मिल गई है और आप लोग को इसी मन्त यानि फरवरी में ही कुछ दिन के 10-15 दिन के अंदर ही आपको सिक्षक भाली की तीसरी चलन की बैकेंसी देखने को मिल सकती है उसमें भी छोटा मोटा सक्षा में नहीं बहुत बड़ी संख्या में 70,000 आप समझ सकते हैं कि कितनी बड़ी बैकेंसी है दो चलन की तो और 70,000 पत पर नियुक्ति होनी है और इसमें एक अपडेट देने के यह दोस्तों आया हूं जो शिक्षक पहाली की दूतिय चलन की जो बैकेंसी आई थी उसमें कुछ सीट की रिक्तियां रह गई थी कुछ सीट खाली रह गई थी जिस करण से उसमें चर्चा हो रही थी बा करें और केंसी माध्यम से दूसरी की भी खाली चीट को बहौ किला कि तोर साथे आषे तोशारे ऐसे संथी हैं सिटेट भी कर रहे हैं उनका कहना है दोस्तों कि GS सेशन मेरा कामजोर रहने के कारण मैं मेरिट में आ पाता हूं कुछ नममर से मेरी रिजल्ट नहीं हो पाती है क्योंकि फष्ट और सकेंड़ में कुछ नममर से डिस्क्लाइब हो गया हूं तो GS के लिए मैं क्या करूँ दोस्तों GS के एक महा मंत्र देते हैं आप केबल एक किताब पढ़े उससे आपकी GS की समस्का का निदान हो जाएगा क्योंकि GS इसमें कोई बड़ी तो मलद GS नहीं पुझा जाता है एयसा GS पुझा जो आप उस किताब के पढ़ने के बाद जो एक किताब का मैं नाम बताऊंगा उसकिताब को पढ़ने के बाद आप आसानी से GS के सेसन समान अध्यन के होते हैं 40 कोशन होते हैं उसको आप आराम से कर सकते हैं उसके लिए तो मैं बताऊँ का आपको एक बुकं की क्राउन दिखाई देता हूं यह देखिया को और आप को पढ़ लेते हैं हैं तो आप आपका जीएस 100% कहते हैं दोस्तों आपका जीएस बहुत अच्छा जाएगा और आप एक्जाम के जितने भी कोशन आएंगे लगवग 80-90% को आप बना के आईएगा और आपके लिए बहुत फुल होगा बहुत मदद मिलेगा और दोस्तों और भी कुछ अपडेट या जॉब जूरी जानकारी के लिए मेरे चनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा और लाइक किजेगा जानकारी किसली की जुरू बताईएगा जाएंगे दोस्तों